अपने आपको helpless समझना और वो कहते हैं कि अपने आपको helpless समझने की कैफियत भी दो वज़ों की वज़ा से आती है There are two reasons why somebody would feel helpless and therefore attain in voluntary poverty वो क्या है एक बंदे का अपने रब के बारे में उसकी मार्फत होना, रब के बारे में इल्म होना Number one, Number two, बंदे को अपने बारे में इल्म होना, क्या मतलब, अपने बारे में इल्म होना के उसकी उकाद क्या है और रब के बारे में इल्म होना के उसकी मार्फत क्या है, therefore, यूनस आलेहिस सलाम की क्या दौा थी ला इलाह इल्ला अंता सुभानक, इन्नी कुंतु मिना जौलिमीन, यानि के, he acknowledged the status of Allah, और उनने खुद क्या किया, इन्नी कुंतु मिना जौलिमीन, डीटेल्स भी नहीं गए, और इबन-कयम कहते है, this is the essence of strength and happiness, और यही वज़ा है, इस आयत के बार, आल्ला ने कहा, कदा अल अलफत होगी, उतनी ये चीज़ें अन-अबस्ट्राक्ट और टैंजिबल लें, जबरदस्ट, मुझे कुरान की आयत याद आगी, या यूल इन्सान, मा घर्रका विर्विकल करीम, एए इन्सान, किस चीज़ ने तुझे गाफिल कर दिया अपने रब के बारे में, जो बहुत करीम है, आज हम देखते हैं लोगों की बड़ी शिकायात हैं, अला माफ करे, पैसिफ शिकायात भी होती हैं, देखें, एक होता है एक्टिफ शिकायात, कोई बंदा मुझे कहा देजी, कोई दौाइं कबूल नहीं होती, कई लोग आते हैं हमारे पास, काउंसलिंग क तरफ तुम चले कैसे गए, मैं तो इसको ऐसे देखता हूं, यानि तुम्हारे पास प्रूफ क्या है, सिर्फ ये, कि एक तुम्हारी दौा जो है, वो कबूल नहीं हो रही है, और उसकी क्या रीजन्स हैं उसके पीछे, तो यंग्स्टर्स को मैं चाहता हूं, हम इस तरह त करतें, पांच मिनट भी नहीं दौा करतें, सजदे में बातें नहीं करतें, तहजद में नहीं उठपातें, वाट आर दोस फैक्टर्स इस पर बात करना चाहता है, इसका जवाब देने से पहले, मैं अबने कायम की बहुत मज़े मज़ी की बाते हैं, लेकर उनके दो करते हैं, उसकी रिप्लेस्मेंट मिल जाएगी, लेकिन वो कहते हैं, अगर कोई अल्ला की मारफ़त खौदे, इसका प्यारिवा तो फिर वो उसको कभी भी नी मिल सबूँआ उनके, मारफ़त का मतलब अल्ला के बारे में नालिज, क्या मतलब, मैं इसका हिंट देता हूँ, knowledge का क्या मतलब है अल्ला ताला का प्यारा नाम है अर्रह्मान मेशक तो इसी तरह अर्रहीम हमें सब को इसका मतलब पता है अर्ला ताला बहुत जादा रहम करने वाले हैं और दवाम के साथ consistency के साथ रहम करते हैं इसका मेरी और आपकी लाइफ पे impact क्या होना चाहिए सबसे important question और उसका scholars जवाब ये देते हैं कि अगर अल्ला ताला की जात mercy वाली है रहमत वाली है तो अल्ला ताला ये चाहते हैं कि बंदों से भी mercy निकले यानि कि I am not merciful to his people यानि कि हम लोगों के साथ अल्ला की मखलूक के साथ रहम नहीं कर रहे तो पर अल्ला ताला हमारे साथ कैसे रहम कर रहे हैं और ये एक अधिस का मख़ूम भी है जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया तो इसलिए बाकी सारी चीज़े इनसान से गुम हो जाएं खो जाएं उसकी रिप्लेस्मेंट मिल जाएगी लेकिन अगर अल्ला ताला चले गए उसकी रिप्लेस्मेंट कोई नहीं इसलिए इसलिए इपने कियम एक और जगा तरीकल हिज्रतैन में कहते हैं कि ताज्युब होता है I am amazed at people जो कि they are aging in their life जमाना गुजरता जा रहा है उमर भी बढ़ती जा रही है लेकिन दिल पे परदे पढ़ते जा रहे हैं इपने कियम कहते हैं कि अल्ला ताला की मारफ़त तो दूर की बात है उसकी खुश्बू तक भी नहीं वो पहुंच सके जैसे दुनिया में खाली हाथ आए थे वैसे ही खाली हाथ चले गए और दुनिया में वो कहते हैं जो सबसे अच्छी चीज थी उसको लिए बगएर ही वो चले गए